Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि कुछ लोगों को पपीता बिल्कुल नहीं खाना। पपीता हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें बहुत सारा मैग्नीशियम, पोटेशियम, प्रोटीन, कैरोटीन और प्राकृतिक फाइबर है। ये हमारे पाचन तंत्र को मजबूत करता है। इसमें बहुत सारे health benefits छुपे हुए हैं, लेकिन कुछ लोगों ने पपीता बिल्कुल नहीं खाना। तो आइए जानते हैं ऐसे छह लोगों के बारे में, छह बीमारियों में जिन्होंने पपीता बिल्कुल नहीं खाना। सबसे फर्स्ट मैं आपको बता दूं कि हाई ब्लड प्रेशर हो या लो ब्लड प्रेशर हो, उसमें पपीते का सेवन नहीं करें या फिर बहुत कम करें। ये हानिकारक साबित हो रहा है। इसके अलावा फीडिंग मदर जो अपने बच्चे को फीड दे रही हैं, वो एक साल तक पपीते का सेवन नहीं करें। ये बच्चे और माँ के लिए हानिकारक है। जो कब्ज जिनको होती है उनके लिए पपीता बहुत फायदेमंद है, क्योंकि इसमें बहुत सारा फाइबर होता है। लेकिन जिनका पेट खराब है, यानी जिनको दस्त लगते हैं या लगे हुए हैं, उन्होंने पपीता बिल्कुल नहीं खाना, नहीं तो ये और भी हानिकारक हो जाएगा और कोई दवा काम नहीं करेगी। इसके अलावा skin, जो लोगों को कैरोटेनियम नामक skin की डिजीज़ है उनको पपीता नहीं खाना, क्योंकि पपीते में कैरोटीन नामक एक तत्व होता है जो कि skin एलर्जी को पैदा करता है। अब बात करते हैं Kedney Stone के बारे में। जिनको भी Kedney Stone की प्रॉब्लम है उन्होंने विटामिन सी नहीं लेना होता, इसीलिए वो पपीता बिल्कुल नहीं खाएं। इसके अलावा pragnancy टाइम में पपीता नहीं खाया जाता। इस टाइम पपीता खाने से गर्भपात का खतरा होता है। ये मैंने आपको छह ऐसी चीज़ें बताई हैं जिनमें पपीता बिल्कुल नहीं खाएं। ये एक बहुत ख़ास इन्फॉर्मेशन है इन छह लोगों के लिए। अगर वो पपीते का सेवन कर रहे हैं तो पपीता बंद कर दें। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.